हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम string में कितने वर्ड्स हैं, कितने शब्द हैं फाइंड करना सीखेंगे। किसी string में कितने शब्द हैं ये पता करने के लिए हम स्प्लिट मेथड का यूज़ कर सकते हैं। पहले समझते हैं कि लॉजिक क्या है इस शब्दों को फाइंड करने का। मान लीजिए एक string है डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब। इस string में हमको टोटल शब्दों की संख्या पता करना है। हर एक शब्द के बीच में एक स्पेस होता है। जैसे यहाँ डोंट फॉरगेट के बीच में एक स्पेस है, फॉरगेट और टू के बीच में एक स्पेस है। तो हम यहाँ स्पेस देख पा रहे हैं हर शब्दों के बीच में। इसी स्पेस से ही अपने string को डिवाइड करेंगे, उसी जगह से शब्दों में यानी टुकड़ों में डिवाइड हो जाएगा। तो किसी एक string को कई सारे strings में डिवाइड करना स्प्लिटिंग कहलाता है। लॉजिक ये है, string को पहले हम शब्दों में डिवाइड कर लेंगे। String को डिवाइड करने के बाद जितने भी वर्ड्स हमको मिलेंगे हम उनको काउंट कर लेंगे और वही नंबर हमारा शब्दों की संख्या हो जाएगा उस string की। अब समझते हैं कि स्प्लिटिंग कैसे करनी है। डिवीजन करने के लिए हमारे पास मेथड है स्प्लिट मेथड। ये एक मेथड है, फंक्शन नहीं है। जब कोई फंक्शन किसी स्पेशल टाइप का हो जाता है या किसी स्पेशल टाइप पे काम करता है तो वो मेथड कहलाता है। इस मेथड को अपना काम करने के लिए एक string ऑब्जेक्ट चाहिए। इस मेथड के पैरेंथेसिस में आर्गुमेंट में लिखा हुआ है सेप असाइन नन। सेप क्या है? एक सेपरेटर। जिस कैरेक्टर पर स्प्लिटिंग करना है उस कैरेक्टर को आप इस पैरेंथेसिस में लिखोगे। बाय डिफॉल्ट यहाँ कुछ नहीं होता है, तो जब आप पैरेंथेसिस में कुछ नहीं लिखोगे तो ये शब्दों को डिवाइड कर देगा बाय डिफॉल्ट। जो ग्रीन कलर में लिखा है ये पूरा string है डबल कोट्स के अंदर, और उस string पे डॉट लगाकर स्प्लिट मेथड लिखा गया है। तो ये स्प्लिट मेथड काम करेगा अपने साथ जुड़े string के साथ। अब देखिए स्प्लिट मेथड के पैरेंथेसिस में हमने कुछ नहीं लिखा, तो इसका काम करने का जो बाय डिफॉल्ट तरीका है वो शब्दों को अलग कर देगा। जो भी गैप दिख रहे हैं बीच में वो नहीं मिलेंगे। तो जब स्प्लिट इस string पर काम करेगा तो आपको एक नया लिस्ट ऑफ वर्ड्स मिल जाएगा। तो ऐसे स्प्लिट मेथड काम करता है। अगर आप पैरेंथेसिस के अंदर अगर कोई कैरेक्टर लिख देते हो तो ये उस कैरेक्टर पे स्प्लिटिंग करेगा और कैरेक्टर पे स्प्लिटिंग करने के बाद रिजल्ट आपको कुछ ऐसा मिलेगा। जैसे यहाँ देखिए रेड कलर में लिखा हुआ है रिजल्ट। ग्रीन कलर के string को देखिए, पहला कैरेक्टर डब्ल्यू है और ए को ढूंढिए। जब आपको ए मिल जाए वहां रुक जाइए। तो यहाँ आपको ए मिला, उससे पहले इस डब्ल्यू से फर्स्ट कैरेक्टर के डब्ल्यू तक ये पूरा एक हिस्सा है या एक पार्ट है। तो देखिए यहाँ रिजल्ट में डब्ल्यू से डब्ल्यू तक कहीं ए नहीं है, यानी जब आप ए कैरेक्टर पे स्प्लिटिंग करोगे तो वो ए कैरेक्टर को काउंट नहीं करेगा, बाकी हिस्से बाकी पार्ट आपको रिजल्ट में मिल जाएंगे। अब Program में देखते हैं इसको करना कैसे है। मान लीजिए एक string है हेलो वर्ल्ड। इस string पे जब आप स्प्लिट मेथड यूज करोगे तो बाय डिफॉल्ट ये गैप पे काम करेगा। जितने भी वर्ड्स निकल कर आएंगे वो एल में असाइन हो जाएंगे। फिर हम एल को प्रिंट कर लेते हैं, देखते हैं कि डिवीजन करने पे मिला क्या।
देखिए हेलो एक एलिमेंट है लिस्ट में, वर्ड एक एलिमेंट है लिस्ट में, यहाँ आपको गैप नहीं दिख रहा होगा कैरेक्टर्स में। तो अब इसी एल का अगर आप लंबाई निकाल लेंगे यानी लेंथ निकाल लेंगे तो टोटल वर्ड्स आपको पता चल जाएंगे कि उसमें कितने वर्ड्स आए। ठीक है, तो अगर आपको मैं ऐसे समझाऊं, एक बार एल देख लीजिए क्या है और एक बार लेंथ उसका देख लीजिए क्या है। तो एल है ये, एल में दो, दो एलिमेंट्स हैं यानी दो शब्द हैं, और फिर उनकी जब लेंथ फंक्शन से आप लेंथ निकाल लोगे तो आपको नंबर ऑफ वर्ड्स मिल जाएंगे। तो ऐसे आप किसी भी String के नंबर ऑफ वर्ड्स को पता कर सकते हो।